जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ ACHARYA Raj Mishra. vijyadashmi, जिस दिन भगवान राम ने इस संसार में महिलाओं के प्रति असम्मान करने वाले रावण का वध करके यह दर्शाया कि आप कितने भी बड़े हों, आप कितने भी कितने बड़े विद्वान हों, आप कितने बड़े राजा हों, कितने बड़े प्रतापी हों, बट, बट यदि आप महिलाओं के प्रति असम्मान की भावना रखते हैं, यदि आप इस संसार में अनैतिक कार्य करते हैं, तो शायद ब्रह्म से आप नहीं बच सकते हैं। भगवान राम ने इस चीज को बड़ा स्पष्ट दर्शाया। vijyadashmi कब है? बहुत सारी भ्रांतियां हैं vijyadashmi को लेकर के। कोई कहता है कि 5 तारीख को vijyadashmi मनाया जाए, कोई कहता है कि एक दिन पहले मनाई जानी चाहिए। शास्त्रोक्त नियम यह है कि त्रिमुहूर्त व्यापिनी जिस दिन तिथि हो, श्रवण नक्षत्र हो, उस दिन vijyadashmi मनाया जाना चाहिए। मैं बहुत ज्यादा उसके विस्तार में नहीं जाऊंगा, लेकिन आपको स्पष्ट करना चाहूंगा कि शास्त्र सम्मत जो vijyadashmi है वो 5 तारीख को मनाई जानी चाहिए। बारह बजकर के एक मिनट तक vijyadashmi 5 तारीख को है, इसलिए vijyadashmi 5 तारीख को मनाई जाएगी। क्या करना है इस दिन जिससे हमारी मनोकामनाओं की पूर्ति हो? vijyadashmi को हम अपने जीवन में सुख प्राप्त करने के लिए अपने इंद्रियों को पूरी तरह से कंट्रोल कर सकते हैं। 10 प्रकार के पुष्प लेकर के, ध्यान रखिए ये उपाय बड़ा परिवर्तन कर सकता है आपके जीवन में। आपको 10 छोटे दीपक लेना है। 10 छोटे दीपक के अंदर 10 प्रकार के पुष्प लेने हैं। अपने घर का जो ब्रह्म स्थान है, जो घर के बीचों बीच का हिस्सा है, वहां 10 छोटे दीपक के अंदर 10 प्रकार के पुष्प ला करके रखना है और उन 10 पुष्पों को रख करके जो दोपहर का समय हो, करीब 12 बजे के समय, उस टाइम ये उपाय करना है। पूर्व की तरफ मुख करके श्रद्धापूर्वक बैठ करके भगवान की सुंदर स्तुति, श्री रामचंद्र कृपाल भजमन हरण भव भय दारुणम नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम कंदर्पे अगणित अमित छवि नौ नील नीरज सुंदरम पटबीत मानहु तड़ित रुस्सुच नौम जनक स्तावनम भज दीन बंधु दिनेश दानव दैत्य वंश निकंदनम रघुनंद आनंद कंद कोसल चंद दशरथ नंदनम। इस स्तुति का श्रद्धापूर्वक अगर आपको याद है तो आप पाठ करें, नहीं तो आप अपने फोन पर भी लगा करके श्रद्धापूर्वक इसको श्रवण करें और बिल्कुल मन को स्थिर करके भगवान राम का स्मरण करते हुए और परमात्मा से प्रार्थना करते हुए कि हे प्रभु, जाने में अनजाने में, इस जन्म में या पूर्व जन्म में अगर मुझसे कोई भी पाप कर्म हुआ हो, कोई भी गलती हुई हो जिसके कारण हमको जीवन में कष्ट प्राप्त हो रहा हो, तो आप हमारी प्रार्थना को स्वीकार करके हम पर अपना आशीर्वाद बनाएं। श्रद्धा से प्रार्थना कर लीजिएगा, आपके सारे शत्रु आपसे दूर होंगे। और जिस प्रकार भगवान राम ने प्रतापी रावण को मार करके और माता सीता को मुक्ति प्रदान की थी, उसी प्रकार आप अपने जीवन में जो कष्ट रूपी रावण हैं उनको परास्त करके अपने मन को प्रसन्नता प्रदान कर पाएंगे। तो सिर्फ श्रद्धा से इस उपाय को कीजिए, vijyadashmi मनाइए। अन्य कोई जानकारी चाहिए तो आप प्लीज मुझे कॉल कर सकते हैं। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।